रोज़ाना सीखें कुछ नया बनाना विद Rozana khana. सब्सक्राइब कीजिए Rozana khana को और प्रेस कीजिए इस नोटिफिकेशन बेल को ताकि आपको मिलते रहे हमारे डिशेस और रेसिपीज़ की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ Kulcha वाला छोला। तो ये देखिए, हम इसे छः घंटा पहले भिगो दिए थे। अब इसे हम एक कुकर में डाल लिए हैं। अब कुकर में हम डालेंगे छोले के अंदर, ये देखिए नमक डाले हैं और एक चुटकी के बराबर हम खाने वाला सोडा डालेंगे। तो ये छोला जो होता है ये वाइट छोला का बनता है, कुलचे वाला छोला। तो इसे हम चार विसल लगाएँगे। तो ये देखिए हम चढ़ा दिए हैं गैस पे कुकर को और चार विसल तक इसे बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे हमारा छोला बॉईल हो चुका है। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि हमें कितना बॉईल करना है छोला को। तो ये देखिए, ये जब हम हाथ से मैश करें तो अच्छा से मैश हो जाना चाहिए, ऐसा छोला को बॉईल करना है। तो आप चाहें तो इसे किसी पोटैटो मैशर से या करछी से भी हल्का हल्का मैश कर सकते हैं। ये देखिए, हम बिल्कुल बाजार जैसा हम टेस्ट वाला छोला बनाएँगे तो उसके लिए हम तवा का इस्तेमाल कर रहे हैं। आप चाहें तो इसे कढ़ाई में बना सकते हैं। तो ये देखिए, हम थोड़ा सा तेल डाल के मिर्च डाल लिए हैं और मिर्च थोड़ा सा भुन गया था तो हम प्याज इसमें डाल ले रहे हैं। प्याज हमारा जब भुन जाएगा उसके बाद ही हम आगे डालेंगे कुछ भी। तो ये देखिए, हम चलाते हुए प्याज को बिल्कुल अच्छा से भून रहे हैं। तो मैं यहाँ पे बड़ा तवा है हमारे पास, उसी का यूज कर रही हूँ मैं कि हमारा जो छोला बने बिल्कुल बाजार जैसा टेस्ट आए, इसलिए। तो ये देखिए, यहीं पे हम एक टमाटर काट के डाल लिए हैं। तो ये मैं एक प्लेट छोला सर्व करने के लिए बनाऊँगी तवा पे, क्योंकि आप देखे होंगे जब भी आप बाजार गए होंगे तो छोले वाले जो भैया होते हैं वो तवा पे ही बनाते हैं। तो यहीं पे हम आलू बॉयल करके रखे थे, तो हम दो आलू को कद्दूकस कर ले रहे हैं। ये देखिए, इसे हम इसलिए डाल रहे हैं कि छोला में एक पकड़ बने और वो खाने में कुलचे के साथ बहुत ही अच्छा लगे। और साथ के साथ हम मिर्च पाउडर डाले हैं, देख सकते हैं आप। और यहीं पे हम थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर इस्तेमाल किए हैं और ये है काला नमक और थोड़ा सा हम धनिया पाउडर भी डाल ले रहे हैं। और थोड़ा सा यहाँ पे हम मैगी मसाला का यूज किए हैं और अच्छे से हम मिक्स कर ले रहे हैं। तो इस छोला में हम काला नमक का यूज किए हैं, आप चाहें तो रेगुलर नमक भी डाल सकते हैं। और अच्छे से हम आलू को डाल के चार से पाँच मिनट भून लिए हैं। और यहीं पे देखिए, जो छोला हम बॉईल करके रखे थे उसे डाल ले रहे हैं और अच्छे से हम बिल्कुल सावधानी से चलाते हुए इसे चलाएँगे कि गिरे ना, क्योंकि ये तवा पे बना रही हूँ मैं। तो यहीं पे हम इमली का भिगो के उसका पल्प निकाल लिए हैं और वो हम डाल ले रहे हैं इमली का पल्प छोले के अंदर।
थोड़ा सा हमें लगा नमक कम है तो मैं थोड़ा सा और नमक ऐड कर रही हूँ, देख सकते हैं आप। और अच्छे से अब हमें चलाते हुए इसे भूनना है। तो ज़्यादा देर तक हमें नहीं भूनना है, तीन से चार मिनट तक आप लो मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे तो ये बन के तैयार हो जाएगा। तो ये बहुत ही आसान तरीका है, बिल्कुल बाजार जैसा कुलचे वाला छोला बनाने का। तो ये आप देख सकते हैं मैं इसे चलाते हुए पका ली हूँ। और यहाँ पे हमारा जो फ्लेम है लो मीडियम है, ज़्यादा हाई नहीं है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो छोला है बनके तैयार है। तो मैं इसे आपको सर्व करके दिखाऊंगी। तो थोड़ा सा हम और इसे पका लिए, अब मैं इसे सर्व करती हूँ। तो ऊपर से मैं थोड़ा सा हरा धनिया काट के डाल ली कि ये और टेस्टी और खाने में स्वादिष्ट लगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा छोला कंप्लीट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे सर्व की हूँ कुलचे के साथ। तो कुलचे के ऊपर मैं बटर रखी हूँ और छोले में थोड़ा सा मैं चाट मसाला ऊपर से डाली हूँ और इसे सर्व की हूँ मैं प्याज, टमाटर और कुलचे के साथ। और छोला देख ही सकते हैं आप कितना बढ़िया बनके तैयार है। तो इस छोला को आप चाहें तो रोटी के साथ भी खा सकते हैं और ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि ये ऐसे भी बहुत चटपटा लगता है खाने में। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, क्योंकि हम रोज़ाना आप सभी के लिए एक नया नया रेसिपी लेके आते हैं। अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आ रहा है तो इसके नीचे लाइक करें और साथ के साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर क्लिक करें। तो हम मिलते हैं आपसे एक रोज़ाना एक नए रेसिपी के साथ। जब तक के लिए खाते रहें और मुस्कुराते रहें।